पाँच साल से नरेंद्र मोदी हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री हैं और पाँच साल से वो दो हिंदुस्तान बनाने में लगे हैं एक हिंदुस्तान अमीर लोगों का हिंदुस्तान अने लंबानी का हिंदुस्तान जिसमें लोग प्राइवेट हवाई जहाज में उड़ते हैं जो भी चाहते हैं पाते हैं बैंक से करजा लेते हैं करजा माफ कराना होता है तो बिना किसी को पता लगे साड़े तीन लाग करोर रुपे नरेंद्र मोधी माफ कर देता है नीरव मोधी महूल चोकसी ललित मोधी विजय मालिया जैसे लोग बैंक से हजारों करोर रुपे चुरा कर भाग जाते हैं कोई कारवाई निगोती और दूसरे हिंदुस्तान में किसान हाथ चोड़ कर कर्जा माफी की मांग करते हैं अरुन जेटली जी कहते हैं ये हमारी पॉलिसी नहीं है युवा पांच साल से भटक भटक कर रोजगार ढूंडता है नरेंद्र मोधी हर रोज कोई नया अपने भाशन में कोई नया स्टेट्मेंट कर देते हैं मेक इन इंडिया, स्टार्ट अप इंडिया, स्टैंड अप इंडिया रोजगार देने की बात करते हैं कहा था दो करोर युवाँ को रोजगार देंगे पता लगा 24 घंटे में 450 जुवाँ को रोजगार देते हैं लोग सभा में TRS के MP उनकी पूरी मदद करते हैं नोट बंदी की गई तेलेंगाना के चीफ मिनिस्टर कहते हैं बहुत अच्छा हुआ पूरे देश में करोनों लोग बेरोजगार हुए बहुत अच्छा हुआ GST लागू होता है पांच अलग अलग टैक्स छोटे दुकानदारों को स्मॉल मीडियम बिजनिस वालों को नुकसान पहुँचता है आपके चीफ मिनिस्टर कहते हैं बहुत अच्छा हुआ जो भी नरेंद्र मोधी जी लोकसभा में राजसभा में करना चाहते थे वो आपके चीफ मिनिस्टर ने उनको मदद करके दिया राफाइल हवाईजाज खरीदने में नरेंद्र मोधी 30,000 क्रोड रुपे चोरी करके आनिलंबानी को दिते हैं यूपिया की सरकार ने कहा था एचेहल को कॉंट्राइक मिलेगा हिंदुस्तान के युवाउं को रोजगार मिलेगा राफाइल हवाईजाज हिंदुस्तान में बनाए जाएगा 526 करोड रुपे का हवाईजाज नरेंद्र मोधी ने 1600 करोड रुपे में खरीदा वाईउ सेना की बात करते हैं मगर उसी वाईउ सेना से 30,000 करोड रुपे चोरी करते हैं अने लंबानी ने हवाईजाज कभी नी बनाया अमी लंबानी जीवतनलो यपड़ु कुडा युद्द विमाना नी तायर चेहला एचेहल ने मिग हवाईजाज, सुकोई हवाईजाज मिराज हवाईजाज, जैगवार हवाईजाज बनाया हर रोज हम नरेंद्र मोदी के खिलाफ खड़े होके उनके बरश्टाचार की बात करते हैं हिंदू अखबार में सरकारी डॉक्यमेंट्स आते हैं साफ लिखा है नरेंद्र मोदी ने पैरलन नेगोसियेशन किया नरेंद्र मोदी ने हिंदूस्तान की एरफोस का नुक्सान किया मेरा आप से सवाल है के सी आर जी ने राफाइल मामले पे कितने बाद टिपनिक दी